सब्सक्राइब कीजिए केरिंग यू ऑनलाइन हिंदी चैनल को और प्रेस कीजिए वेल आइकॉन इसी तरह की हेल्थ और ब्यूटी टिप्स रेगलर वेसिस पर देखने के लिए तो हमारी पूरी बॉडी फिर चाहे वो फेस हो चाहे हमारे हाथ पैर हो या बॉडी का कोई और पार्ट हो हम सभी का बहुत ध्यान रखते हैं चाहे फिर वो हमारे हैर सो लेकिन जो सबसे नेगलेक्टिट पार्ट हमारी बॉडी का होता है वो है हमारे पैर जिनका हम सबसे कम तो यह आपकी पूरी औरिल्ट को रिलैक्स करती है, कि उनका सीधा असर पढ़ता है आपकी आखों करें, पर इसलिए अगर आप दिनमा लैपटोप या कम्प्यूटर पर काम करते हैं डेस्क जोब आपका है दिनमर बैठे रहते हैं और आपको बहुत ज़्यादा आखों में धकान महसूस होती है तो उस केस में भी सिर्फ पेरों के तल्वों की मसाज आपको बहुत ज़्यादा रिल है तो गाय का घी अगर गाएका है तो सबसे अच्छा है नहीं तो कोई वी घी आप ले सकती है और अगर सर्दिख का मौसम है तो चॉर्सों का तपिल हातों में लें और हलके हलके हातों से पैर के तल्वों के मसाज करना शुरू करतें एक पैर की कम से कम 5 मिट के लिए आपको मसाज करनी है और याद रखिए पैर के तलवे की मसाज करनी है हलके हलके प्रेस करते हुए उसको दबाते हुए ऐसा कम से कम 5 मिट के लिए करें और दूसरे पैर की भी ठीक इसी तरह से कम से कम 5 मिट के लिए ह आपको ऐसा लगेगा कि आपने एक साथ पूरी बॉडी का मसाज ले लिया है आपकी पूरी थकान उतर जाएगी और यही वज़ये कि जब आप किसी स्पा में जाते हैं बॉडी मसाज के लिए तो वहां पर पैरों की मसाज पर बहुत ज्यादा फोकस किया जाता है बहुत ज्य साइस की जाती है फूट मसाज सिर्फ इसलिए कि पैरों की तल्वों की मसाज से आपको बहुत ज्यादा रिलेक्स फील होता है तो यह थी आज की चॉप टिप इसे जरूर फॉलो कीजिए अपने डेली रूटीन में शामिल कीजिए और इसे अपने फेंस और फैमिली मेंबर ट्रीटिप के साथ तब तक के लिए बाइबाएब